नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल CONTROL PANEL IDEAS में। मेरा नाम प्रमोद परिहार। तो दोस्तों, हम आपके लिए एक नए टॉपिक पर जानकारी तैयार किए हैं। RTCC panel of power transformer part one है दोस्तों। हमारे साथ बराबर वीडियो में वॉच करिएगा, यह जानकारी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाली है। तो दोस्तों, हमारे चैनल CONTROL PANEL IDEAS में आपको एक से एक बेहतरीन टेक्निकल वीडियो देखने को मिल जाएंगे, तो आप मेरा चैनल ज़रूर वॉच करिएगा। और इससे पहले मैं बोलूँगा, हमारे जो आईटीआई साथी लोग एवं टेक्नीशियन साथी लोग और टेक्निकल वर्क करने वाले सभी साथी लोग जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब न किया हो, सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे आने वाला हर टेक्निकल महत्वपूर्ण वीडियो आप तक प्राप्त हो सके। तो चलिए दोस्तों, हम शुरू करते हैं। R W T I, R O T I, indication annunciator. दोस्तों, RTCC PANEL होता है remote tap changer control cubicle, ये इसका फुल फॉर्म है। कभी भी इंटरव्यू में पूछा जा सकता है, तो आप ज़रूर इसको नोट करिएगा। तो दोस्तों, आर डब्ल्यू टी आई यानी कि remote winding temperature indicator, R O T I यानी कि रिमोट ऑयल टेम्परेचर इंडिकेटर, और इंडिकेशन लैंप ये जो दिया है आपका R W T I, R O T I और ये आर टी पी आई है दोस्तों, जो O L T C transformer में ओ एल टी सी का टैप पोजीशन शो करता है। और इंडिकेशन आप देख ही रहे, ये दिए हुआ है, इसमें ये इंडिकेशन दिए हुए हैं, क्या ट्रिपिंग हो रहा है, क्या अलार्म आ रहा है, इस तरीके से ये इसका फंक्शन होता है दोस्तों। और ये एनवांसेटर होता है, इसमें ये विंडो 12 नंबर आपका विंडो दिया हुआ है दोस्तों। यह हर विंडो में जैसे बी आर यानी Buchholz relay trip, M O G trip, P R D trip, इस तरीके से इसमें ये इंडिकेट करता है और विथ बजर के ये वर्क करता है दोस्तों। ये डब्ल्यू टी आई दोस्तों, ये जैसा कि मैंने आपको बताया वाइंडिंग टेम्परेचर इंडिकेटर, यह ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग में कितना टेम्परेचर है यह शो करने वाला है। अभी यह आप देख रहे हैं 30 के नीचे ही है समथिंग, तो ये एम्बिएंट टेम्परेचर है। और यह ओ टी आई यानी कि ऑयल टेम्परेचर इंडिकेटर, कहलाता है दोस्तों, और ये मार्शल बॉक्स में लगा हुआ होता है। और RTCC PANEL में मैं आपको बोलूँगा ये आर डब्ल्यू टी आई जो दिया हुआ है, यानी remote tap winding temperature indicator, यह इसका कितना ये टेम्परेचर आ रहा है डब्ल्यू टी आई का, ये RTCC PANEL में आपको शो होने वाला है डिजिटल मीटर में। और यह ओ टी आई जो दिया हुआ है इसका आर ओ टी आई यानी कि रिमोट ऑयल टेम्परेचर इंडिकेटर, यह ऑयल का टेम्परेचर शो करेगा, ट्रांसफार्मर का ऑयल कितना हीटअप है यानी कि कितना इसका अभी इस वक्त टेम्परेचर है, वह डिजिटल में ये RTCC PANEL में मीटर लगा होगा जो कि आपको शो करेगा reading temperature. Analogue and digital meter है दोस्तों ये। ट्रिपिंग इंडिकेशन नॉर्मल कंडीशन, दोस्तों नॉर्मल कंडीशन में ये पैनल में RTCC PANEL में इंडिकेशन लगे होते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं। ये दिया हुआ एसी कंट्रोल सप्लाई फेल और ये दिया हुआ फेस फेलियर इंडिकेशन, यानी कि इसका मेन फेस जो होता है इसमें अगर फेल हो जाए आपका तो एक फेस अगर फेल होता है उस कंडीशन में ये दोस्तों यह इंडिकेशन ग्लो होगा और हमको पता चलेगा कि हमारा एक फेस फेल हुआ। कूलर कंट्रोल ऑन मैनुअल, अगर कूलर कंट्रोल यानी कि कूलर कंट्रोल मार्शल बॉक्स में हम यह रोटरी स्विच में सिलेक्शन करते हैं, ये मैनुअल मोड में है तो दोस्तों यह इंडिकेट करेगा, और ऑटो मोड में है तो ये वाला येलो कलर का इंडिकेशन ये ग्लो करोगे। और दिया है ये control on, control supply on है तो ये हेल्दी रहेगा। और रिमोट में ये दिया हुआ है local, local control on local, local mode में अगर सिलेक्शन है आपका सप्लाई का तो यह ग्लो होगा, और रिमोट मोड में है तो इस तरीके से दोस्तों ये ग्लो होगा। अभी ये नॉर्मल कंडीशन में इंडिकेशन दिए हुए है। ट्रिपिंग इंडिकेशन विथ वर्किंग, दोस्तों देखिए आप, जैसा मैंने आपको बताया ये ट्रिपिंग हुआ है, ये एसी कंट्रोल सप्लाई फेल हुआ है, इसलिए हमारा ये एक नंबर का इंडिकेशन ग्लो हो रहा है। और ये आप जो देख रहे हैं कूलर कंट्रोल ऑन मैनुअल, ये मैनुअल में सिलेक्शन है दोस्तों तो ये हमारा इंडिकेट शो हो रहा है। कूलर कंट्रोल ऑन लोकल, ये लोकल मोड में सेट है दोस्तों सिलेक्शन हमारा, तो ये इंडिकेशन ग्लो हो रहा है, हमको बता रहा है कि आपका यह लोकल मोड में सिलेक्शन है। इस तरीके से इंडिकेशन वर्क करते हैं दोस्तों। दोस्तों मेरे साथ बराबर वीडियो में वॉच करिएगा, आपके लिए यह जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाली है।
Indication in RTCC RTCC panel में दोस्तों ये इंडिकेशन दिए हुए हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं रेड कलर के, ये सारा ट्रिपिंग का इंडिकेशन है। हमारे ट्रांसफार्मर में जो भी इंस्ट्रूमेंट जो लगे हुए सेफ्टी डिवाइस, इनमें कुछ भी हलचल होती है, जैसे पीआरडी ट्रिप होना, बीआर ट्रिप होना या ऑयल टेम्परेचर हाई होना, इस तरीके से ये इंडिकेशन दोस्तों हमारा आएगा और वर्क करेगा कि आपका पीआरडी ट्रिप हुआ है, आपका बीआर ट्रिप हुआ है, यानी कि कोल्ड रिले, आपका ऑयल टेम्परेचर हाई हुआ है, आपका वाइंडिंग टेम्परेचर हाई हुआ है, इस तरीके से आपका ये कूलर ऑन है। तो इस तरीके से दोस्तों टैप पोजीशन आपका प्रोग्रेस में है, तो इस तरीके से ये इंडिकेशन डीसी आपका सप्लाई हेल्दी है, इस तरीके से इसका ये इंडिकेशन वर्क करेगा दोस्तों। और ये इसके इंडिकेशन है बैक साइड का जो कनेक्शन देख रहे हैं आप, इस तरीके से दोस्तों कनेक्शन किए हुए हैं। इसका जो माइनस रहता है यानी कि कॉमन जो माइनस रहेगा वो आपस में इंडिकेशन में ये लूप होते हैं, इस तरीके से दोस्तों ये लूपिंग रहता है। और जो मेन इंडिकेशन का कॉन्टेक्टर के थ्रू आएगा वो इस तरीके से इनको पल्स आता जाएगा। जैसे ही पीआरडी या बीआर जो भी ट्रिपिंग होगा वो इनके थ्रू फेस आके आपका लैम्प को ग्लो करेगा। इस तरीके से इनका वर्क रहता है दोस्तों। Temperature indicator and indication lamp, दोस्तों देखिए ये टेम्परेचर और RTCC पैनल जो है उसमें ये टेम्परेचर के मीटर दिए हुए हैं, जैसे कि ये दिया हुआ है दोस्तों HV winding temperature, LV winding temperature और ये दिया हुआ है दोस्तों ऑयल का टेम्परेचर। और ये आपको दिख रहा है इलेवन नंबर ये दिया है दोस्तों टैप पोजीशन इंडिकेटर हमारा और ट्रांसफार्मर का कितने नंबर पे ओएलटीसी जो टेप है वो शो करने वाला है। ये सारा चीज़ हमारा RTCC पैनल में दिया रहता है दोस्तों। ये इंडिकेशन आप देख रहे हैं, ये ग्लो हो रहे, fan number one on, fan number two on, three on, fan number four, fan number five, six, इस तरीके से दोस्तों ये हमारा इंडिकेट हो रहा है, यानी कि हमारे ये फैन ऑन है। और दोस्तों ये जैसा कि देख रहे हैं आप दिया हुआ है टैप लोअर लिमिट रीच्ड, यानी कि ओएलटीसी का टैप पोजीशन जो है वो आखिरी जो रहता है टैप नंबर फर्स्ट, यानी कि लोअर पोजीशन पे ये पहुंच चुका है, इसलिए ये ग्लो हो रहा है। और टैप चेंजर सप्लाई ऑन, और दोस्तों ये जो ओएलटीसी हमारा उसका सप्लाई ऑन है, इसलिए इसका इंडिकेशन ग्रीन कलर का ग्लो हो रहा है, यानी कि टैप चेंजर का सप्लाई जो है हमारा हेल्दी कंडीशन में है।
Annunciator normal condition, दोस्तों यह एनवन सेटर है। देखिए इसमें विंडो दिया हुआ है, इसमें लिखा भी हुआ है कि आपका फेस फेलुअर हुआ है या बी आर ट्रिप हुआ, एम ओ जी ट्रिप हुआ, फैन ट्रिप हुआ। इस तरीके से दोस्तों यह वर्क करता है और यह नॉर्मल कंडीशन में अलग-अलग विंडो में अलग-अलग हमने ट्रिपिंग का इंतज़ाम किया हुआ है। इस तरीके से हमको पता चलता है कि आपका ट्रांसफार्मर में किस इंस्ट्रूमेंट को किस कंडीशन में ट्रिप हुआ है या ऑयल का टेम्परेचर हाई हुआ है, जो भी है वह इंडिकेट करेगा दोस्तों, विथ बजर के साथ यह वर्क करेगा। एनवन सेटर ट्रिपिंग कंडीशन, दोस्तों यह ट्रिपिंग कंडीशन में एन वन सेटर है, जैसा कि आप देख रहे हैं यह दो विंडो है हमारा, यह ट्रिप हुआ है, यानी कि फैन नंबर फैन ग्रुप का वन का एक फैन ट्रिप हुआ है, स्टैंड बाई ट्रिप हुआ है। इस तरीके से दोस्तों यह हमारा शो करेगा। आप देख रहे हैं जैसा कि दिया हुआ है fan number 15 trip, 16 trip, out of step O L T C और फैन नंबर 14 ट्रिप, फैन नंबर 6 ट्रिप, फैन नंबर 12 ट्रिप। इस तरीके से ये ट्रिपिंग के इंडिकेशन है दोस्तों। जैसे जैसे ट्रिपिंग आएगा इस तरीके से आपका यह जो देख रहे हैं विंडो ग्लो हो जाएगा और यह वर्क करना चालू करेगा। Off condition socket supply volt, दोस्तों पैनल में सॉकेट सप्लाई वोल्ट दिया जाता है। एक ये आप ये ऑफ कंडीशन में दिया हुआ है और ये हमारा ऑन कंडीशन में, जैसा कि आप देख रहे हैं ये इंडिकेशन ग्लो हो रहा है, यानी कि ये हमने ऑन किया हुआ है स्विच को। तो ये सॉकेट दिया रहता है जैसे कि लैपटॉप चार्ज करना, मोबाइल चार्ज करना या एक्स्ट्रा हमें लैंप की ज़रूरत पड़ जाए, उस हिसाब से प्रत्येक पैनल में एक सॉकेट दिया हुआ होता है दोस्तों। Thanks for watching my video, please subscribe my channel, thank you, धन्यवाद। तो दोस्तों हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तो दोस्तों हमारा चैनल CONTROL PANEL IDEAS में आपको एक से एक बेहतरीन टेक्निकल वीडियो देखने को मिल जाएंगे, आप ज़रूर वॉच करिएगा। Thank you, धन्यवाद।